हरे कृष्णा मित्रों, मिथुन राशि वालों को वर्ष 2021 में धन की प्राप्ति छप्पर फाड़ कर होने जा रही है। आर्थिक स्थिति 2021 के बारे में मैं बताने जा रहा हूं। कुछ ऐसी बातें जो निश्चित रूप से घटित होकर के रहेंगी। ये जो राशिफल है वो 2021 का मिथुन राशि वालों का है। मित्रों, आइए हम चर्चा करते हैं कि आपका 2021 आर्थिक मामले में, फाइनेंशियल कंडीशन के मामले में कैसा रहेगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ बातें मिथुन राशि के बारे में बताना चाहता हूं। आप उसे सुने और गौर फरमाएं कि वो सही है या गलत। मिथुन राशि का आपने देखा होगा कि लोगो जो होता है उसमें स्त्री और पुरुष दोनों का चित्र होता है। इसका अर्थ यह है कि मिथुन राशि वाले जो हैं तो कभी-कभी दिल से कठोर भी बन जाते हैं, तो कभी-कभी दिल से बड़े निर्मल और बड़े ही दयालु बन जाते हैं। आपने ऐसा अनुभव किया होगा। बुध इनका राशि स्वामी है, मालिक है, जिसके कारण से मिथुन राशि वाले लोग काफ़ी शांत प्रवृत्ति के होते हैं, कम बोलते होंगे और मीठा बोलने का प्रयास जो है हमेशा करते होंगे। हमेशा प्रसन्नचित्त रहना इनको अच्छा लगता होगा और इनकी बुद्धि जो है, बुद्ध मालिक होने के कारण इनकी बुद्धि बड़ी ही कुशाग्र और तेज होगी। चेहरे पर में हमेशा शीतलता रहता होगा, जिसके कारण से कोई भी आपको ये नहीं कह सकता कि आप बहुत गुस्से में हैं या आपके बारे में कुछ पता नहीं लगा सकता। कम बोलना और शांत रहना ये आपकी प्रवृत्ति है मिथुन राशि वाले। नई नई बातों का खोज करना ये भी आपका एक जन्मजात लक्षण है। मित्रों, मिथुन राशि जो है सो वायु तत्व है। वायु तत्व होने के कारण मिथुन राशि वाले किसी भी जगह पर में सेटलमेंट कर सकते हैं। किसी भी जगह पर में जो है सो वो अपनी जगह बना सकते हैं, चाहे वो जगह कितनी भी टफ क्यों ना हो, कितनी ही भारी क्यों ना हो, कितनी ही संघर्षशील जगह क्यों ना हो, मिथुन राशि वाले वहाँ पर मैं अपने लिए स्थान बड़े ही आसानी के साथ बना लेते हैं। मिथुन राशि की जो वर्ण है वो शूद्र वर्ण है, अर्थात मिथुन राशि वाले को आप देखेंगे कि हमेशा उनके मन में सेवा भाव रहता है, हमेशा लोगों की सेवा करना इनका ये नेचर है, जिसके कारण से हमेशा लोगों की सेवा करने में ये लगे रहते हैं, हमेशा दयालुता से भरे रहते हैं। अगर कोई मदद के लिए आ जाए तो उसकी मदद किए बिना ये नहीं रह पाते। मिथुन राशि जो है मित्रों वो मेल राशि है, जिसके कारण से ऑड राशि है, जिसके कारण से कभी-कभी मिथुन राशि को बहुत ज़्यादा कठोर भी बनते हुए देखा जा सकता है। मिथुन राशि को द्विस्वभावी यानी कि डबल नेचर भी कहा जा सकता है, क्योंकि इनके स्वभाव का अंदाज लगाना बड़ी कठिन होता है। कब ये अच्छे मूड में है और कब इनका मूड बिगड़ जाएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, जिसके कारण से इनको डबल नेचर वाला व्यक्ति भी कहा जाता है, द्विस्वभावी। इसके अलावा बता दूं कि मिथुन राशि का मन जो है सो काफ़ी एकाग्र रहता है और बिना गुरु के ही बहुत सारे ज्ञान को जो है मिथुन राशि वाले प्राप्त कर लेते हैं, ऐसा आपने भी अनुभव किया होगा। मित्रों, मिथुन राशि वालों को समाज में एक विशेष प्रतिष्ठा भी मिलती है, लेकिन हाँ एक चीज़ है कि इनको जल्दी किसी पर में विश्वास नहीं करना चाहिए, नहीं तो इनके साथ धोखा भी जो है सो बहुत होगा। ये कुछ मिथुन राशि के बारे में कहानी थी जो हमने आपको बताई। अब मैं आपको बताऊंगा कि 2021 में मिथुन राशि वालों का आर्थिक स्थिति कैसा रहने वाला है। लेकिन मित्रों, मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ये मैंने जो जानकारी दी वो लगा कि हाँ सच है, मिथुन राशि के बारे में ऐसी बातें हैं, क्योंकि मैंने दो चार पॉइंट ही आपको बताए हैं, कोई ज़्यादा डिटेल में गया नहीं हूँ क्योंकि उतना वक्त नहीं है। तो अगर आपको लगा कि ये हाँ ये सब बातें सच हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट में लिखें कि हाँ आपने जो बताया वो बिल्कुल सच है, ताकि मुझे भी संतुष्टि मिल सके। चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि आने वाले वक्त में आपको बेहतर वीडियो देखने को मिल सके। और अगर मित्रों आप अपने भविष्य के बारे में जानना चाहते हैं पर्सनली मुझसे अपनी जन्म कुंडली अथवा हस्तरेखा के अनुसार, तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं।
अगर आप हर जगह से परेशान हो चुके हैं, आपके जीवन में आपको कहीं से निराशा दिखाई दे रही है, आपको ऐसा लग रहा है कि हमारा भविष्य
व्हाट्सएप नंबर है seven zero six two seven five seven double nine six. इस पर मैसेज करें और अपने बारे में जानकारी प्राप्त करें।
तो अपने भविष्य के बारे में जानने।
आइए वक्त को बर्बाद किए बिना अब सीधा पॉइंट की बात करते हैं कि आपके लिए फाइनेंशियल कंडीशन 2021 में यानी कि इस वर्ष कैसी रहने वाली है। मित्रों, फाइनेंस राशिफल 2021 के मुताबिक मिथुन राशि के लिए वित्त के मामले में समय काफ़ी सुखद रहने वाला है, क्योंकि इनकम का स्वामी बृहस्पति आपके घर में बैठा हुआ है, जो आपका वित्तीय पक्ष काफ़ी मजबूत कर देगा और आपको हर तरफ से लाभ प्राप्त होने की संभावना भी दिखाई दे रही है। वर्ष 2021 के पहले महीने यानी कि जनवरी के अंतिम हफ्ते में, हफ्ते से लेकर के फरवरी तक आपके द्वारा किए गए प्रयासों से आप आर्थिक लाभ जो है सुनिश्चित रूप से कमा पाएंगे। आपको मैं बता दूं मित्रों कि मार्च के महीने में आपकी राशि के सप्तम भाव में मंगल और राहु का अंगारक योग बनना आपके वित्तीय जीवन में उतार चढ़ाव ला सकता है। हालांकि जनवरी और फरवरी के महीने में धन निवेश करने या किसी को उधार देने से आपको बचना चाहिए, नहीं तो वो पैसा फंसने की संभावना दिखाई दे रही है। अप्रैल में मंगल राहु का उसी घर में बैठना और चंद्रमा का द्वादश भाव में होना वित्त के मामले में अच्छा नहीं रहेगा। वहीं मई के महीने में आपके व्यापार को नया आयाम मिलेगा, जिससे आपको धन लाभ निश्चित रूप से होगा। वहीं आयात निर्यात करने वालों के लिए यह महीना बेहतरीन रहेगा और आपको भारी आर्थिक लाभ होने की संभावना है। साथ ही इस महीने आप कारोबारी संबंधी विदेश यात्रा भी कर सकते हैं, जिससे धन खर्च होगा। मित्रों, आपको बता दूं कि जून में शनि का द्वादश भाव में चंद्रमा के साथ बैठना अप्रत्याशित मुनाफे कमाने वाला ये समय हो सकता है। अप्रत्याशित यानी कि जितना आप सोच भी नहीं सकते उतना मुनाफा जो है, उतना पैसा जो है सो आपके हाथ में आने की संभावना दिखाई दे रहा है। मित्रों, आपको बता दूं कि वर्ष के मध्य माह यानी कि जुलाई में आपको धन निवेश के बारे में विचार करना होगा, वरना आपको धन हानि होने की भयंकर संभावना भी दिखाई दे रही है, क्योंकि बृहस्पति का वक्री होकर द्वादश भाव में बैठना परिणामों को खराब करने वाला साबित होगा। आपको धन खर्च करने से बचना होगा। वहीं अगस्त माह में आपके बिजनेस में विस्तार होने की भी संभावना जो है सो दिखाई दे रही है, जिससे आपको आर्थिक लाभ प्राप्त होने की प्रबल संभावना है। मित्रों, सितंबर माह में शुक्र और बुध का त्रिकोण में जाकर केंद्र त्रिकोण राजयोग बनाना आपको वित्तीय लाभ का संकेत दे रहा है। अक्टूबर और नवंबर में आपके लिए खर्च के योग बन रहे हैं, जिसकी वजह से आपको तनाव और अवसाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। हालांकि अंतिम माह दिसंबर मिथुन राशि के लिए वित्त मामले में अच्छा रहेगा। इस महीने शुक्र बकरी होकर भी अच्छा परिणाम देगा। आप घर या कोई नया वाहन खरीद सकते हैं। आपको आय के नए स्रोत भी प्राप्त हो सकते हैं। वर्ष 2021 में राहु का आपकी राशि के द्वादश भाव में होना आपके फिजूल खर्चों को बढ़ा सकता है, इसलिए आपको ध्यान रखना होगा कि व्यर्थ की वस्तुओं पर कतई धन खर्च ना करें। इसके अलावा केतु का आपकी राशि से छठे भाव में विराजमान होने से आपके ऊपर चढ़ा हुआ कर्ज उतर सकता है। आपकी मेहनत करने का फल ही आपकी आर्थिक स्थिति सुधारने में आपकी मदद करेगा। इस वर्ष आपकी राशि में बृहस्पति और शनि की अष्टम भाव में युति आपके लिए आर्थिक हानि के भी योग बना रहे हैं, इसलिए आपको सलाह दी जाती है फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलना आपके लिए अच्छा साबित होगा। वहीं जो लोग फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े हैं उन्हें भी मुनाफा होने की उम्मीद दिखाई दे रही है। आपको कारोबार संबंधी की गई यात्राओं से भी बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त होने की संभावना है, क्योंकि बृहस्पति का गोचर कुंभ राशि में हो रहा है, जिसके कारण से ये समय आपके लिए वित्त के मामले में, आर्थिक स्थिति के मामले में बड़ा ही सुंदर, सटीक और अच्छा रहने वाला है। तो मित्रों, यही थी मिथुन राशि वालों की वर्ष 2021 की वित्तीय राशिफल, यानी कि आर्थिक राशिफल, फाइनेंशियल राशिफल। उम्मीद करता हूं कि आप समझ चुके होंगे कि आपका ये समय वित्त के मामले में कौन सा महीना कैसा रहने वाला है। मित्रों, अगर आपके जीवन में बहुत ज़्यादा परेशानी है और आप परेशान हो चुके हैं तो अपने जीवन रत्न को जरूर धारण करें। आपका जीवन रत्न है पन्ना। पन्ना धारण करने के लिए आप इस नंबर पर में व्हाट्सएप पर में मैसेज करें seven zero six two seven five seven double nine six पर में आपको वहां से प्राप्त हो जाएगा बहुत ही कम कीमत में और किफ़ायती दामों में। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। आप सब पर में कृष्ण और बलराम की कृपा बनी रहे। जय श्री कृष्णा।